यूं ही नहीं मैं बन जाता हूं। कुदरत के कोने कोने से खूबियां खोज लाता हूं। गुणवत्ता की गहराइयों का गोताखोर हूं मैं। यूं ही नहीं मैं रजनीगंधा बन जाता हूं।
चुनाव के बाद आए तमाम एग्जिट पोल में प्रचंड बहुमत से तीसरी बार मोदी सरकार बनती नजर आ रही है। लेकिन विपक्ष के बड़े नेता akhilesh yadav इन exit polls को सही नहीं मानते। उनका दावा है कि एग्जिट पोल से उलट देश में इंडिया गठबंधन की सरकार बनने जा रही है। हालांकि तमाम exit polls अनुमान ही होते हैं, परिणाम नहीं। यह लगातार बताया भी जाता है। इसके बावजूद akhilesh yadav मीडिया सहित तमाम संस्थानों पर जो आरोप लगा रहे हैं वो हम आपको उन्हीं के शब्दों में सुनवाते हैं, क्योंकि मीडिया महज माध्यम है, संदेश नहीं। akhilesh yadav एक्स पर लिखते हैं, एग्जिट पोल की क्रोनोलॉजी समझिए। विपक्ष ने पहले ही घोषित कर दिया था कि भाजपाई मीडिया भाजपा को 300 पार दिखाएगा, जिससे घपला करने की गुंजाइश बन सके। आज का ये भाजपाई एग्जिट पोल कई महीने पहले ही तैयार कर लिया गया था, बस चैनलों ने चलाया आज है। इस एग्जिट पोल के माध्यम से जनमत को धोखा दिया जा रहा है। इस एग्जिट पोल को आधार बनाकर भाजपाई सोमवार को खुलने वाले शेयर बाजार से जाते जाते लाभ उठाना चाहते हैं। अगर ये एग्जिट पोल झूठे न होते और सच में भाजपा हार न रही होती तो भाजपा वाले अपनों पर ही इल्जाम न लगाते। भाजपाइयों के मुरझाए चेहरे सारी सच्चाई बयान कर रहे हैं। भाजपाई ये समझ रहे हैं कि पूरे देश का परिणाम चंडीगढ़ के मेयर के चुनाव की तरफ बदला नहीं जा सकता है, क्योंकि इस बार विपक्ष पूरी तरह से सजग है और जनाक्रोश भी चरम पर है। भाजपा से मिले हुए भ्रष्ट अधिकारी भी सर्वोच्च न्यायालय की सक्रियता देखकर धांधली करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं। साथ ही वो जनता के क्रोध का भी शिकार नहीं होना चाहते हैं। इंडिया गठबंधन के सभी कार्यकर्ता, पदाधिकारी और प्रत्याशी ईवीएम की निगरानी में 1% भी चूक न करें। इंडिया गठबंधन जीत रहा है, इसलिए चौकन्ने रहकर मतगणना कराएं और जीत का प्रमाण पत्र लेकर ही विजय का उत्सव मनाएं। akhilesh yadav ने इसके बाद एक और ट्वीट किया। इसमें वो जिला अधिकारियों पर सवाल उठाते नजर आए। akhilesh yadav ने लिखा, एग्जिट पोल का आधार ईवीएम नहीं डीएम है। प्रशासन याद रखे, जनशक्ति से बड़ा बल और कोई नहीं होता। तमाम आलोचनाओं के बावजूद मीडिया akhilesh yadav को जगह देता आया है, जैसे कि हमने इस वीडियो में दिया, क्योंकि मीडिया माध्यम है, संदेश नहीं। TIMES NOW Navbharat digital की रिपोर्ट।